अस्सलामु अलेकुम डियर स्टुडेंट्स इस वक्त हम लोगोंने अकामुटेशन का बिजदाफ एक्सजेंज में अकामुटेशन का प्रॉब्लम नमबर 20 जो है वो अटेम्ट करना है राइट अब इसमें देखें क्या इनफर्म कर रहा है अब अकामुटेशन के 20 एन ओन व कुछ पैसे B को बेज़ देगा ये तीन स्टेप A की तरफ से आएंगे फिर B बिल्डरा करेगा डिसकाउंट करवाएगा और पैसे जों से है वो A को ट्रांसफर करेगा तीन स्टेप B की तरफ से आएंगे ठीक और फिर आखिर में दो स्टेप इनसॉल्वेंसी के वो कामन हो बताएगा कि दोनों पार्टी इसमें से कोई एक इनसॉल्मेंट होगी है तो उसके दो स्टेप आएंगे तो अब इस हवाले से क्वेस्टन नमर्ट 20 को देखिएगा ये इसमें क्या इनफॉर्म कर रहा है ए ने बी पे 20,000 का बिल रॉख की है 1st January 2005 पे ए ने अपने इस बिल को 12% पारैनम के इसाब से बैंक से डिसकाउंट करवाया है थ्री मंस का बिल था अब डिसकाउंट करवाके जो पैसे मिले हैं कह रहा है हाफ अमाउंट उसने जोंस है वो बी को ट्रांसफर कर दिये राइट फिर साथ ही कह रहा है कि ये जो बी है न इसने 1st February पे ए पे जोंस अब उसने A को ट्रांसफर कर दिये तो यहां तक देखें बिटे होगे 6 स्टेप ठीक है न तो पहले हम अपने इन 6 स्टेप को रिकॉर्ड करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं तो 6 स्टेप A 3 A की तरफ से 3 B की तरफ से तो अब यहां पहले लिखेंगे बिटे जरनला A और यहा A के पास credit title नहीं है यह B को credit कर लेगा और B के पास debit title नहीं है वो A को debit कर लेगा 20,000 से राइट अब यह bill जो हो गया draw अब A ने क्या किया अपने इस bill को जाके bank से discount करवाया है तो हमेशा accommodation में discounting वाला case होगा हम discuss कर चुके तो अब discounting वाली क्या entry होजेगी bank account debit discount account debit to bill receivable account credit over 100 यह discount हो गया अब period कितना है bill का 3 months तो 3 by 12 भी आ गया साथ तो यह आ गया बेटे 600 वीस तो 600 वीस का discount आ गया अब bank को हम 19,400 से debit करेंगे discount को हम 600 से debit करेंगे और 20,000 से bill receivable को credit कर देंगे ठीक है total 20,000 में से 600 discount हो गया तो बाकि 19,400 bank में चलेगे अब draw is के against क्या entry पास करेगा no entry उसका इससे कोई तालुक नहीं है अब A ने discount जब करवाया तो discount करवा के यह जो पैसे से मिले है वो कह रहा है इसमें से half amount उसने B को transfer कर दिया तो अब जब bill discount करवाया था तो bank और discount दोनो debit हुए थे ठीक है अब इन दोनों amounts में से half amount वो B को transfer कर रहा है तो इसलिए bank और discount दोन और यही amounts जो है वो B ने receive की है तो B क्या करेगा bank और discount दोनों को debit कर लेगा और A को credit कर लेगा यह तो हो गई हमारी entries अब values लेते हैं तो values कैसे हैं जब discount करवाया था तो bank कितने से debit हुआ था 19,400 से और discount कितने से debit हुआ था 600 से तो इसका half उसने transfer की है तो 19,400 को half करें तो 9,700 य इसको half करें तो इसका half आता है 300 ये discount के सामने आ गया और 20,000 टोटल बिल की amount थी इसको half करें तो 10,000 B के सामने आ गया अब यही amounts इसने receive कर ली 9,700 bank debit हो गया discount 300 से debit और A जो है वो 10,000 से credit तो ये A की तरफ से 3 steps हो गये complete अब यही 3 steps B की तरफ से आने है आप देखें जो B है उसन ने भी 5,000 का bill draw किया है तो अब February 1st पे B अपनी book में क्या करेगा बिल रसी वेबल अकाउंट को 5,000 से debit करेगा और A अपनी book में bill वेबल को 5,000 से credit करेगा अब एक के पास debit title नहीं है एक के पास credit नहीं है तो A अपनी book में B को debit कर लेगा और B अपनी book में A को credit कर लेगा और amount कोई 5,000 आजेगी ठीक अब B ने इस bill को discount करवाया है तो जब यह discount करवाएगा तो क्या entry होजेगी bank account debit discount account debit और bill receivable account credit अब amount कैसे आएगी 5,000 का bill है इसका 12% 12 over 100 यह discount हो गया duration कितना है 3 मन्त 3 by 12 तो discount आ गया बेटे 150 ठीक है तो अब 5,000 में से 150 discount हो गया ठीक तो इसका मतलब है 4,850 यह bank में debit चला गया 150 discount को debit हो गया और bill receivable credit हो जएगा 5,000 से और dry is के against के entry पास करेगा no entry उसका इससे कोई तालुक नहीं है अब discount करवा के यह जो पैसे B को मिले है वो कह रहा है B ने भी इस amount में से half amount A को transfer कर दी है ठीक है न तो जब A को यह amount transfer करेगा तो क्या entry होगी जब देखें amounts receive की थी तो bank और discount दोनों debit हुए थे right तो अब half amount transfer की है तो अब bank और discount दोनों half amount से credit हो जेंगे right तो और debit में क्या आज तो entry हो जेगी बिटे आपके पास A debit to bank account credit to discount account credit अब यही amounts चुके A ने receive की है तो वो अपनी book में bank और discount दोनों को debit कर लेगा और B को credit कर लेगा यह तो आगी entry आप amount कैसे आएंगी देखें जब discount करवाया था तो bank debit हुआ था 4850 से तो इसका half transfer की है तो वो जेगा 2425 यह bank को credit चल तो इसका half आ जाता है 75 वो discount के सामने आ गया राइट आप इन दो विल की value कितनी थी 5000 तो इसको आप करें तो 2500 A के सामने आ गया अब यही amounts जो से वो इसने receive कर लेगा तो यह bank को 2425 से debit कर लेगा discount को 75 से debit कर लेगा और B को जो से 2500 से credit कर लेगा राइट यह अब हमारे six steps जो से ह वो होगे complete 3A की तरफ से 3B की तरफ राइट अब आगे वो inform कर रहा है कि जो A है ना उसने अपनी acceptance को meet कर लिया लेकिन B ने अपनी acceptance meet नहीं की बिल dishonor हुआ कह रहा 300 पी जो से हैं वो interest लगा और दोबारा से जो से है वो नया बिल जो से है वो बन गया राइट तो अब देखें अब उसने पहले बात किया A ने अपने बिल को meet किया बाद में वो B का जिकर कर रहा है तो हमने चुके end question को date wise record करना होता है तो पहले due date आएगी B वाले बिल की तो B वाला बिल 1st January पे draw हुआ था ठीक है ना B ने 1st January पे बिल को accept किया था और A ने 1st February पे accept किया था तो A वाले बिल की due date बाद में आएगी B वाले बिल की due date पहले आएगी तो अब उसने बेशक जिकर पहले A वाले बिल का किया है लेकिन अमने entry के मताबिक पहले भी वाले bill को record करना है क्योंकि date के साब से चलना है तो अब 1st January पे जो bill draw हुआ था 3 months के लिए तो उसकी due date क्या बनेगी 1st April पे 3 months complete हुए April 4th due date बनेगी तो जब due date पे draw ही पैसे दे चाहे ना दे वो क्या entry pass करेगा हमेशा bill payable को debit करेगा अब अगर पैसे दियें तो credit करें cash को पैसे नहीं दियें तो credit करें A को तो पैसे नहीं दियें इसलिए A credit हो गया amount कितनी आजेगी 20,000 अब इसके against draw क्या करेगा dishonor की situation में draw हमेशा अपनी book में draw को debit करता है तो draw कोन है B और credit के से करेगा bill के holder bank को कितने से 20,000 से ये bill हो गया dishonor अब इस dishonor bill के against हमने with interest नया bill बनाना है तो interest draw का expense बनेगा तो draw अपनी book में B अपनी book में interest को expense के तोर पे debit कर लेगा और यह interest draw के लिए income बनेगी तो income के तोर पे वो अपनी book में interest को A जों से वो credit कर लेगा अब A के पास debit title नहीं है वो B को debit करेगा B के पास credit title नहीं है वो A को credit करेगा और amount कितनी आजेगी बेटे 300 तो यह entry हो जेगी interest to A 300 और यहाँ आजेगी B to interest 300 अब हम लोगों ने क्या करना है दोबारा से नया bill बनाना है तो अब नया bill कितने का बनेगा 20,000 बिल के और 300 पीस जों से है वो interest के है तो total मिल के कितने हो जाएंगे 20,000 and 300 तो नया bill 20,300 से जों से वो draw होगा अब यहाँ देखें यह हम लोगों ने नया bill जों से वो draw किया तो क्या होगा यह अपनी बुक में बिल रसीवेबल को debit करेगा और यह अपनी बुक में बिल पेबल अकाउंट को credit करेगा अब A के पास credit title नहीं है यह B को credit करेगा B के पास debit title नहीं है यह A को debit करेगा और amount कितनी आ जेगी 20,000 and 300 तो यह हमारा B वाला bill dishonor होके उसके against नया bill बन गया अब आ जाते है बिटे A वाले bill की तरफ तो हमारे A वाले bill की जो due date है वो 1st February पे draw हुआ था 1st May पे उसके 3 months complete हुए 3 दिन उसको extra दे तो May 4 जों सिया उसकी due date हाती है तो drive A है तो यह पैसे दे चाहे ना दे यह debit करेगा bill payable account को right 5000 से अब चुके पैसे अदा नहीं की है इसलिए यह cash को credit करेगा तो यह entry हो देगी 5000 से bill payable debit और cash credit अब जो draw है वो इसके against draw जो है वो इसके against के entry पास करेगा वो honor की situation में देखेगा के bill उसके पास है या नहीं है अगर bill इसके पास है तो फिर यह entry करेगा cash debit और bill receivable credit और अगर bill इसके पास नहीं है तो entry की ज़रूरत नहीं है तो may 4 पे यह bill इसके पास मौझूद नहीं है इसलिए यह entry नहीं करेगा ठीक है बेटे तो यह हो गया हमारा second वाला bill पहले honor हो गया अब वो बता रहा है further के जो अब B है न वो हो गया insolvent ठीक तो insolvency को हम हमेशा दो step में record करेंगे तो पहला step हम B वाले bill को dishonor करेंगे ठीक तो जब bill dishonor होगा तो July 1 पे वो बता रहा है तो drive पैसे दे चाहे ना दे यह bill payable account को करेगा debit अब चुक्के पैसे अदा नहीं की है बिल को dishonor की है इसलिए A को debit कर लेगा यह credit कर लेगा तो इसकी book में entry हो जएक बिल payable account debit और A जो उस है वो credit हो जएगा right कितने से 20,300 से अब जो draw है वो इसके against के entry pass करेगा dishonor में वो हमेशा draw B को debit करेगा और बिल के holder को credit करेगा तो बिल कहां है यह जो 20,300 वाला बिल बना था यह draw और accept होने के बाद कहीं नहीं गया था इसके अपने पास था इसलिए यह bill receivable को credit करेगा कितने से 20,300 से तो इधर entry होगी bill payable to A 20,300 और A की book में entry होगी B to bill receivable 20,300 अब जो second step of insolvency है इसमें हम लोग क्या करेंगे यह जो person insolvent हुआ है B हम इसका ledger बना लेंगे तो B का ledger यह आपके सामने है ठीक है तो इसको हमने कहां से उठाना है फिर वही अपनी entry से तो B का record हमें कहां मिलेगा A की books में तो अब आप देखें A की books में यहां पर आजें B कहां कहां मौजूद है तो यह देखें बिटे पहली entry में B credit हो गया account की credit side पे लिख देंगे 20,000 bill receivable की वज़ा से फिर अगली entry में B नहीं है छोड़ देंगे फिर next entry में B debit हो गया bank और discount की वज़ा से bank की वज़ा से 9,700 और discount की वज़ा से 300 यह दोनों amounts B के account की debit side पे लिखेंगे आप फिर उससे अगली entry में आए तो B debit हो गया है bill payable की वज़ा से 5,000 तो debit side पे लिख देंगे bill payable 5,000 next यह देखें B जोंस है credit हो गया bank को discount की वज़ा से तो B के ledger में आप credit side पे लिखोगे bank 2,425 और discount 75 फिर next entry में B जोंस है again debit हो गया है तो आप B के debit side पे आप लिखेंगे bank account 20,000 फिर next entry में B दोबारा debit हो गया है interest की वज़ा से तो आप debit side पे लिखेंगे interest 300 रुपीस ठीक है फिर उसके बाद next यहाँ पर देखें B जोंस है अगली entry में credit हो गया है तो B के account की credit side पे आप लिखेंगे 20,300 रिजन में लिखेंगे bill receivable फिर next entry में bill B है ही नहीं है छोड़ देंगे उससे next entry में देखेंगे first step of insolvency में यह B जोंस है debit हो गया था तो debit side पे आप लिखेंगे bill receivable 20,300 तो यह आपकी सारी posting हो गई complete तो यह अब आपके B के ledger में यह देखें आपके सामने यह debit side पे सारी amounts मौझूद है ठीक है और credit side पे यह 4 amounts मौझूद है circle वाली amount अभी नहीं आई है अब हम अपने इस B के ledger को क्या करेंगे close करेंगे तो हमने यह का जी कि यह जो हमारा insolvent percent है इसकी हमेशा debit side का total ज्यादा होगा credit side का total कम होगा ठीक है तो जो difference है वो कितना रहा है 12,800 B से कहा जाएगा कि यह पैसे आप हमें अनायत करें दें वो insolvent है वो हमें यह 12,800 सारे पे नहीं कर पाएगा आप उसने क्या mention किया वो कह रहा है 40 पैसा इनारुपी आप लोगों को उससे रिकावर हुए 40 पैसा इनारुपी means 40 percent recovery हुई है तो अब आप क्या करेंगे 60 percent पैसे रिकावर हुए 60 पैसा इनारुपी मिला है आपको तो 60 पैसा इनारुपी means 60 percent तो अब 12,800 का आप ले 60 percent तो कैसे आएगा 12,800 multiply 60 divided by 100 तो यह आजएगा बिटे 7,680 ठीक यह amount हमें उससे रसीब होगी है इसके सामने आप लिख देंगे बिटे cash ठीक 7,680 अब जो 12,800 में से 7,680 मिल गे तो बाकी 5,120 हमें नहीं मिले हैं इसके सामने आप यहां लिख देंगे बिटे bad debts तो यह अब आपका लेजर होगया complete अब यह जो 12,800 आपका difference है इसकी entry record कर लेंगे second step of insolvency में तो अब B की चुके debit side का total ज्यादा है इसने पैसे देने हैं तो इसका मतलब है A ने पैसे लेने हैं तो यह A का journal यह वाला है तो A जब पैसे वसूल करेगा तो वो अपनी बुक में के entry पास करेगा second step of insolvency में जितने पैसे इसको मिलेंगे उसके लिए अपनी बुक में cash account को debit कर लेगा 7,680 से जो पैसे नहीं मिले थे वो थे 5,120 उसके लिए बैट डेट्स को debit करेगा और B को credit कर देगा total 12,800 से तो ओपराल entry क्या होजेगी cash account debit bet debt account debit to B credit तो cash debit होगा 7,680 से bet debt debit होगे 5,120 से और B credit होगा 12,800 से अब B ने चुके amount की payment की है तो यह अपनी books में के entry pass करेगा यह A को debit करेगा जितनी amount इसने pay की है उसके लिए यह अपनी book में cash account को credit करेगा और जो amount यह अदा नहीं कर सका वो इसकी deficiency रही कमी रही इसलिए यह deficiency account को credit कर देगा 5,120 से तो यह था हमारा second step up in solvency यह भी complete हुआ और इसके साथ ही यह हमारा question number 20 जोंस है वो हो गया complete